राधे राधे ks3 Radhe Krishna Shringar में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम अपने कान्हा जी, मैया और सभी भगवान जी के लिए एक बहुत ही खूबसूरत हैवी वर्क जड़ाऊ Mukut बनाएंगे। Mukut मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं, लेकिन हम सभी चाहते हैं कि हम अपने हाथों से अपने भगवान जी को Mukut बनाकर पहना सकें। तो आज हम आपको एक बहुत ही खूबसूरत Mukut बनाना बताएंगे। उम्मीद है आपको ये पसंद आएगा।
हम यहाँ पर आज कान्हा जी मैया के लिए एक Mukut बनाएंगे। ये हमने अपने भगवान जी के लिए पहले Mukut बना रखा है। ये हमने जरदोजी वर्क का बनाया है, ये पूरा हमने जड़ के बनाया है, ठीक है। लेकिन हम ये अपना फर्स्ट Mukut आप लोगों को बता रहे हैं और कई लोग होते हैं जिन्हें सिलना नहीं आता, इस चीज़ को हम ध्यान में रखकर हम पहले आपको इसी टाइप का लुक देता हुआ एक सिंपल Mukut बताएंगे जो आसानी से बन जाए और जिसमें आपको टाइम भी ना लगे। इसे बनाने में काफ़ी टाइम लगता है क्योंकि इसे पूरा हमें सिलना होता है, पूरा इसमें जरी जरदोजी का वर्क किया गया है, ठीक है। तो इस तरह के Mukut हम बाद में बनाएंगे। अभी हम शुरुआत में सबसे पहले हम इंस्टेंट Mukut बनाना सीखेंगे। तो उसके लिए हमने हम तीन नंबर का Mukut बना रहे हैं। Mukut के अलग-अलग नंबर होते हैं, तो हम ये तीन नंबर का Mukut बना रहे हैं। इसके लिए हमने टू एंड हाफ इंच की लाइन ड्रॉ की है। उसके ऊपर यहाँ पर मिड में हमने हाफ सेंटीमीटर ऊपर टिक किया है, हाफ हाफ इधर, और इसको हमने इस तरह से ये शेप दे दी है, ठीक है। ये इस तरह से ये शेप लाने के लिए माथे पर ऊपर जाए, साइड्स में आके नीचे हो, ठीक है। और हमने ये वन सेंटीमीटर पर निशान लगा के इस तरह से इसे डिजाइन दे दी है। ये हमने राउंड शेप में बनाया है, इसमें सर्कल सर्कल से हमने इसे डेकोरेट किया है। हम इसे इस Mukut को जो हम आपको बता रहे हैं इसे हम इस तरह से पत्ती की शेप में डेकोरेट करेंगे। अब इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर मिड में ये पर्ल चिपका लेंगे। ये हम फैब्रिक ग्लू का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब इसके बाद हम यहाँ पर एक ऑरेंज कलर की स्टोन चेन लगा लेंगे। ये इस तरह से पॉइंट से यहाँ इस तरह से हम इसे लगा देंगे।
ठीक है, अब इसके बाद हम एक गोल्डन स्टोन की चेन लगा देंगे। इस तरह से ये हमने चारों तरफ लगा दी है। ठीक है, अब हम इस पर ये हमने पर्पल स्मॉल स्टोन लिए हैं, ये हम चारों तरफ इस पर पेस्ट कर देंगे। इस तरह से ग्लू लगाइए। ठीक है, किसी चीज पर हल्का सा इस तरह से ग्लू लगाते हैं, इसे थोड़ा पोंछ लेते हैं। ठीक है, इस तरह से अब इन्हें रखते जाएंगे। हमें ज़्यादा ग्लू लगाना है, ये सूख कर नज़र नहीं आएगा, और अगर हम कम लगाएंगे तो ये छूट जाएंगे। यहाँ इस तरह से हमें ये चारों तरफ पहले लगा देना है। आपको अगर इसे बड़ा करना हो साइज में थोड़ा और, तो आप यहाँ पर और स्टोन चेन लगा सकते हैं। ये हम एक मीडियम साइज का Mukut बना रहे हैं जो अधिकतर सब भगवान जी के आ जाता है।
इन्हें यहाँ पर इस तरह से एक हमें ये पॉइंटेड रखना है, ठीक है। अब ये देखिए, ये इस तरह से हमने लगा लिया। तो यहाँ पर जो हमने मिड में यहाँ पर एक स्टोन नहीं लगाया है, ठीक है। तो हम यहाँ पर हमें ये चेन लगानी है जो हमने ऊपर लगाई है स्टोन चेन, ये हमें इस तरह से जिससे एक दूसरे से अटैच लगे, इस तरह से हमें ये यहाँ पर मिड से चेन लेके आनी है इस तरह से, ठीक है। अब इसे हम यहाँ पर कट कर देंगे एक्स्ट्रा को इस तरह से। इसे ऐसे इस शेप में सेट कर लीजिए, ठीक है। ऐसे ही हम ये चैन पहले यहाँ लगा देंगे इस तरह से। ये हम इस तरह से यहाँ पर लगा देंगे, ठीक है। अभी हमारी चैन लग गई, ठीक है। अब हम यहाँ पर ये एक एक हमने ये, ये राउंड लिया है, राउंड पर लिया है, इसे इस तरह से यहाँ पर रखेंगे और ये पूरे पोर्शन में यहाँ पर पहले हम यहाँ पर ग्लू लगा देंगे। अब हम जो इस पर जो हम चेन लगाएंगे, ये बहुत स्मॉल है, तो जो ये वाली चेन है ये एकदम पास पास होती है, ये ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होगी इसमें, छोटी चीज़ पर नहीं लग पाएगी, इसलिए जो थोड़ी थोड़ी दूर पर है ये वाली चैन हम लगाएंगे, ठीक है। इसे इस तरह से रखिए, इसके चारों तरफ हमें ये ऑरेंज चैन लगानी है इस तरह से।
ठीक है, अब हम ये गोल्डन चेन लगा देंगे यहाँ से, इस तरह से रखिए। ये हमें इससे बिल्कुल यहाँ पर टच करता हुआ लगाना है, ठीक है, ऐसे। ये देखिए इस तरह से ही लग गया, ठीक है। अभी हमारे ये लग गया। अब इसी तरह से हम यहाँ पर लगा लेंगे। इसे हमें मिड में लगाना है। हमें, हम इन्हें लगाकर फिर इन्हें सेट कर लेंगे। ये इससे और इससे दोनों से टच होना चाहिए, ठीक है। पहले इसको रख देंगे इस तरह से। अब गोल्डन चेन को रख देंगे।
आपको हमारी वीडियो कैसी लगी ये बताने के लिए हमें कमेंट्स करें और आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो उसके लिए आपको कोई क्वेश्चन पूछना हो तो वो भी आप हमें कमेंट्स के द्वारा हमसे पूछ सकते हैं। पूरी कोशिश करेंगे उसे सॉल्व करने की। और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मैया और कान्हा जी की और भी प्यारी प्यारी ड्रेसेस और एक्सेसरीज बनाने के लिए हमारे चैनल ks3 radhe-krishna shringar को Subscribe करें। राधे राधे।